अभिवादन का अर्थ क्या होता है? जब आप स्कूल जाते होंगे तो जैसे शिक्षक क्लास में प्रवेश करते होंगे तो क्लास में जैसे प्रवेश किया तो आप लोग खड़े होकर शिक्षक को अभिवादन के रूप में क्या बोलते हो? गुड मॉर्निंग सर बोलते हो ना। उसी तरह वही होता है अभिवादन। या नमस्कार, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है।
हाय एवरीवन।
सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बिहार बोर्ड स्पेशल क्लास टेन वालों के लिए संस्कृत का एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, संस्कृत पत्र लेखनम, जो कि आप लोगों का काफ़ी डिमांड था। आप लोग ज़्यादा कमेंट करते थे, सर संस्कृत में बताइए पत्र कैसे लिखना है, और इसमें हर स्टूडेंट को डर रहता है और वह बिहार बोर्ड के एग्ज़ाम में यह क्वेश्चन छोड़ के आता है। तो अब आपका भी आठ में आठ अंक आएगा। यह जो पत्र लेखनम पूछे जाते हैं संस्कृत में दोस्तों, आठ अंक के पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा जरूर। दोस्तों, कहते हैं हो चुका है आगाज रन का, युग बदलने की तैयारी है, इतिहास वही रचेगा संघर्ष जिसका जारी है। अगर आपको बिहार बोर्ड एग्जाम में इतिहास रचना है, अगर आपको टॉपर बनना है तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, क्योंकि एक एक अंक का बहुत बड़ा वैल्यू है। तो आप इस वीडियो को देखिएगा ज़रूर। देखिए, पत्र लिखने का जो तरीका होता है वो पहले जानना बहुत ही आपके लिए ज़रूरी है दोस्तों। देखिए, आपको पत्र लिखते समय मुख्य तीन टॉपिक को ध्यान में रखना पड़ता है। पहला संबोधन, उसके बाद अभिवादन, और आपको पत्र का कैसे समापन करना है उसको भी ध्यान में रखना है। यानी पत्र का समापन, यानी पत्र का अंत जो करना है उस समय आपको क्या लिखना है। अगर इस तीन चीज़ को ध्यान में रखकर आप पत्र लिखते हो तो आपका पत्र कभी भी गलत नहीं होगा। तो दोस्तों, पहले संबोधन को समझते हैं। संबोधन क्या होता है? तो संबोधन का अर्थ देखिए, समझिए, जैसे जब बड़े को लिख रहे हो तो उसमें क्या लिखते हैं? आदरणीय, या फिर अगर पिता को लिखते हैं तो पूजनीय लिखते हैं, नहीं पूजनीय पिताजी या माताजी। अगर बड़ों को लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? आदरणीय। क्या लिखना है? आदरणीय। अगर उसके बाद मान्यवरा भी लिख सकते हैं, पूजनीय भी लिख सकते हैं, माननीय भी लिख सकते हैं, अगर बड़ों को लिखना है तब, ठीक है। अगर मित्र या बराबर वालों के लिए पत्र लिखना है तो क्या संबोधन में लिखा जाएगा, इसको ध्यान में रखना है। अगर मित्र को पत्र लिखा जाएगा तो आपको संबोधन में लिखना है प्रिय मित्र। क्या लिखना है? प्रिय मित्र। क्या लिखना है प्यारे साथियों? प्रिय मित्र, ठीक। या फिर आप प्रिय मित्र लिख करके उस मित्र का आपको नाम लिख देना है, समझे।
उसके बाद यह भी आप लिख सकते हैं, मित्रवर भी लिख सकते हैं। सीधा मित्रवर लिख करके उसके बाद आपको अभिवादन लिख देना है, ठीक है। अगर छोटों के लिए लिखना है, छोटों के लिए लिखना है पत्र, तो अभी संबोधन में आपको क्या लिखना है, प्रिय लिख करके सीधा उसका नाम लिख देना है, ठीक। या प्रिय मित्र, प्रिय लिख करके जो प्रिय आयुष, प्रिय सुंदर, प्रिय मोहित, ऐसा करके आप लिख देना है, ठीक। अगर छोटों के लिए लिखना है पत्र तब, या फिर आयुष्मान भी लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? आयुष्मान। या फिर अगर आप अपरिचित या फिर अपरिचितों या अधिकारी, बड़े अधिकारियों के लिए पत्र लिखोगे तो आपको संबोधन में कैसे लिखना है, तो महोदय लिख सकते हो, महोदय, या फिर मान्यवरा भी लिख सकते हो, ठीक, मान्यवरा। आप देखिए अभी अभिवादन, आपको अभिवादन कैसे लिखना है, ठीक। पहले संबोधन लिखा जाता है, उसके ठीक नीचे, उसके ठीक नीचे अभिवादन लिखना है, ठीक है। अभिवादन किस तरह से लिखना है, ठीक, उसको पहले समझ लीजिए। अभिवादन का अर्थ क्या होता है, जब आप स्कूल जाते होंगे तो जैसे शिक्षक क्लास में प्रवेश करते होंगे तो क्लास में जैसे प्रवेश किया तो आप लोग खड़े होकर शिक्षक को अभिवादन के रूप में क्या बोलते हो, गुड मॉर्निंग सर बोलते हो ना। उसी तरह वही होता है अभिवादन या नमस्कार, ठीक। तो बड़ों के लिए अगर अभिवादन लिखना है तो लिखना है आपको सादरम प्रणाम। क्या लिखना है? सादरम प्रणाम, या फिर लिख सकते हो चरण्यो प्रणयामी। क्या लिख सकते हो? चरण्यो प्रणयामी। अगर मित्र को अभिवादन लिखना है तो आपको लिखना है स्वप्रेम नमस्ते। क्या लिखना है? स्वप्रेम नमस्ते, या फिर नमस्कारा भी लिख सकते हो। अगर छोटों के लिए अभिवादन लिखना है तो लिखना है आयुष्मान भव या आयुष्मान भव या चिरंजीवी लिख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अपरिचित व्यक्तियों के लिए अगर पत्र लिखोगे अभिवादन में तो लिखना है सादरम नमस्ते। क्या लिखोगे? सादरम नमस्ते, या सादरम अभिवाद्य भी लिख सकते हो। अब हम लोग समझते हैं पत्र का समापन कैसे करना है। देखिए, अगर बड़ों के लिए पत्र का समापन करना है, उसके अंत में जो लिखा जाता है, लिखना है भक्ताम आज्ञाकारी। क्या लिखेंगे? भक्ताम आज्ञाकारी, ठीक।
या भवदिया भी लिख सकते हो। मित्रों को अगर लिखना है, ठीक, मित्रों के लिए पत्र का जो समापन करना है उसके अंत में क्या लिखना है, भवताम मित्रम या शुभाकांक्षी। क्या लिखना है, भवताम मित्रम या शुभाकांक्षी। अगर छोटों के लिए पत्र का समापन करना है क्या लिखना है आपको, शुभ चिंतका, ठीक, या फिर भवदिया भी लिख सकते हो। अगर अपरिचित व्यक्तियों के लिए पत्र का समापन करना है उसके अंत में क्या लिखना है, भवदीय। तो हमने आपको तीन टॉपिक अभी समझाए, संबोधन, अभिवादन, पत्र का समापन। इन तीन चीज़ को पहले आप कॉपी में नोट कीजिएगा, ठीक, पहले आप कॉपी में नोट कर लीजिए। ऐसा नहीं कि स्क्रीनशॉट ले लेना है, ऐसा नहीं करना है, आप कॉपी में नोट कर लीजिए। उसके बाद जो है अगर स्क्रीनशॉट लेते हो तो मोबाइल में ही आपका रखा हुआ रह जाएगा, ठीक है। अगर सही शिक्षा वही है जब लिख कर बोल कर अगर अध्ययन करते हो तभी आपका सही शिक्षा होता है, समझे। तो आप कॉपी में पहले इसको नोट कीजिएगा, ठीक है, कॉपी में नोट कर लीजिए। अब हम एक क्वेश्चन आपके सामने रखते हैं जो कि आपको पूरा पूरा समझ में आएगा। जैसे बिहार बोर्ड में यह क्वेश्चन कई बार पूछा है कि अपने विद्यालय का वर्णन करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखें, ठीक है। यह क्वेश्चन कई बार दोस्तों पूछा गया है बिहार बोर्ड एग्जाम में। तो लिखने का तरीका आपको बता दिए हैं, पहले संबोधन, उसके बाद अभिवादन, उसके बाद पत्र का समापन कैसे करना है। इसमें विद्यालय का वर्णन करने पूछा है, तो सबसे पहले दाएं साइड में, कहाँ पर, दाएं साइड में जहाँ से आप लिख रहे हो, ठीक, परीक्षा भवन से लिखोगे तो लिखना है परीक्षा भवनाथ। क्या लिखना है, परीक्षा भवनाथ। क्या लिखना है, परीक्षा भवनाथ। उसके बाद तारीख लिख दोगे, ठीक, और जिस तारीख का आपका एग्जाम होगा संस्कृत का, ठीक, उस तारीख का नाम लिख देना है। जैसे आपका एग्जाम जैसे संस्कृत का कौन तारीख को पड़ता है, 21 फरवरी को। किस तारीख को, 21 फरवरी को। इस जगह लिख देना है इक्कीस इक्कीस दो दो हज़ार तेईस, इक्कीस तारीख दुम्मा महीना दो हज़ार तेईस, ठीक है। 21 फरवरी को आपका संस्कृत सब्जेक्ट का एग्जाम है, तो इस तरह से लिख देना है। उसके बाद देखिए, ठीक, इसके बाएं साइड, बाएं साइड में दोस्तों, ठीक है, बाएं साइड में अब अपना मित्र का नाम लिखना है। प्रिय मित्र आयुषा, आपके खास मित्र का जो नाम है उसी मित्र का नाम लिखना है। प्रिय मित्र आयुषा लिखे हैं, ठीक है, आपका जो खास मित्र है उस मित्र का नाम लिख देना है। उसके बाद अभिवादन, मित्र के लिए देखिए अभिवादन में क्या लिख क्या लिखना है, नमस्कारा या फिर सप्रेम नमस्ते भी लिख सकते हो, सप्रेम नमस्ते या फिर नमस्कारा भी लिख सकते हो। तो प्रिय मित्र आयुष, प्रिय मित्र आयुषा, इसका अर्थ हुआ प्रिय मित्र आयुष, नमस्कारा नमस्कार, ठीक। उसके बाद अपने विद्यालय का वर्णन करने पूछा है तो अपने विद्यालय का वर्णन कर देना है। तो जैसे यहाँ लिखे हैं, ठीक, नमस्कार के ठीक नीचे से आपको शुरू करना है, ठीक, जहाँ पर कोमा लिखा है, कोमा दिए हैं, वहाँ से उसके ठीक नीचे से लिखना शुरू करना है। इस चीज़ को भी आपको ध्यान में हमेशा रखना है, नहीं तो आपका पत्र गलत हो जाएगा। गलत पूरा नहीं होगा लेकिन नंबर कट सकता है, ठीक। ये क्योंकि आपको पता है कि बिहार बोर्ड एग्जाम में टॉपर होने के लिए एक एक अंक का महत्व है, इसीलिए इस चीज़ को ध्यान में रखना है कौन चीज़ कहाँ लिखा जाएगा। तो कॉमा के ठीक नीचे आपको यहाँ से लिखना है, ठीक, यहाँ कॉमा दिए है ना, इसके ठीक नीचे से लिखना शुरू करना है। तो यहाँ लिखे भवता पत्रम प्राप्तम, भवता भवता पत्रम प्राप्त प्राप्तम, इसका अर्थ हुआ आपका पत्र मिला, आपका पत्र मिला। अहम अधुना स्वविद्यालयस्य वर्णनम इच्छामि, मैं आज अपने विद्यालय का वर्णन करना चाहता हूँ, मैं आज अपने विद्यालय का वर्णन करना चाहता हूँ। ध्यान से देखिए, क्योंकि आपको हिंदी अर्थ समझना बहुत ज़रूरी है। 50% आपको याद करने में आसानी करेगा हिंदी अर्थ, इसीलिए हिंदी अर्थ को भी ध्यान से समझना है, ठीक है। अहम अधुना स्वविद्यालयस्य वर्णनम इच्छामि, मैं आज अपने विद्यालय का वर्णन करना चाहता हूँ। उसके बाद लिखा है मम विद्यालय अतीव शोभना अस्ति, मेरे विद्यालय, मेरा विद्यालय बहुत सुंदर है। शोभना का अर्थ क्या हुआ दोस्तों? सुंदर। शोभना का अर्थ क्या हुआ? सुंदर। तो याद रखना है क्या लिखा गया है, मेरा विद्यालय बहुत सुंदर है। आगे लिखा गया है मम विद्यालये एक विशालम, यहाँ पर विशालम होगा, ठीक, विशालम क्रीड़ा क्षेत्रम अस्ति, मेरे विद्यालय में एक विशाल खेल का मैदान है। मेरे विद्यालय में, मेरे विद्यालय में एक विशाल खेल का मैदान है। उसके बाद देखिए लिखना है समृद्धा प्रयोगशाला सुंदरा पुस्तकालय च अस्ति, ठीक, समृद्ध प्रयोगशाला और सुंदर पुस्तकालय है। क्या लिखा गया है? समृद्ध प्रयोगशाला और सुंदर पुस्तकालय है। ठीक है, देखिए अपने अनुसार अपने विद्यालय में जो जो चीज़ है उसके अनुसार आप अपने विद्यालय का वर्णन कर लेना है। ठीक है, उसके बाद लिखे हैं मम विद्यालये एक नलकूप अस्ति। मेरे विद्यालय में एक चापाकल है। मेरे विद्यालय में एक चापाकल है। मम विद्यालये चत्वारः शिक्षिका सन्ति। मम विद्यालये चत्वारः शिक्षिका सन्ति। मेरे विद्यालय में चार शिक्षक है। मेरे विद्यालय में चार शिक्षक है। आपके विद्यालय में जितने शिक्षक हैं उसके अनुसार आपको लिख लेना है। ठीक है, ये विद्यालय का वर्णन हुआ, बीच में आप अपने विद्यालय का वर्णन कर लीजिएगा। ठीक, अब आता है पत्र का समापन। पत्र का समापन, अगर मित्र के लिए पत्र का समापन करना है तो यहाँ पर देखिए क्या लिखना है, भवताम मित्रम या शुभाकांक्षी। तो यहाँ लिखना है भवताम मित्रम, आपका मित्र या तुम्हारा मित्र। उसके बाद अपना नाम लिख देना है। यहाँ नाम लिख देते हैं मैं अपना नाम पी के सर। ठीक, अपना नाम एग्जाम हॉल में जो आपका नाम होगा यहाँ पर नाम लिख देना है अगर। ठीक है, इस तरह से आप पत्र लिख सकते हो और आपको आठ में आठ अंक जरूर मिलेगा। दोस्तों यह पत्र लिखने का फर्स्ट वीडियो था, आगे यह वीडियो आता रहेगा, दूसरा पत्र भी बताएंगे। तो पत्र लिखते समय आपको तीन चीज़ ध्यान में देना है। ठीक, देखिए पहला संबोधन, अभिवादन और पत्र का समापन। ठीक, अगर इसको याद कर लेते हो तो आपको पत्र लिखने में कहीं गलती नहीं होगा। ठीक है, संस्कृत में खासकर तो कहीं गलती ही नहीं होगा। अगर इसको पहले याद कर लेते हो, बीच में आप हिंदी भी लिखते हो तो विसर्ग हलंत लगाते जाना है बीच में, और, और आपको जो है ये तीन तीन ध्यान देना है, तीन चीज़ को ध्यान में देना है, अब संबोधन, अभिवादन और पत्र का समापन। मुख्य रूप से ये तीन चीज़ को टीचर देखता है। अगर सही सही लिख देते हो तो आपको फुल में फुल नंबर मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।